Hey guys, and आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं उन शोज के बारे में जो कि आपको इस जनवरी देखने को मिलेंगे नेटफ्लिक्स के ऊपर, और साथ ही बात करेंगे कि क्या डार्क सीरीज के हिंदी डब के बाद आपको Peaky Blinders का भी हिंदी डब देखने को मिलेगा या फिर नहीं। And for this watch video till the end. तो खैर सबसे पहले बात करेंगे उन शोज के बारे में जो कि आपको इस जनवरी देखने को मिलने वाले हैं नेटफ्लिक्स के ऊपर। बाय the way ये शोज वर्थ टू वेट भी हैं, यानी कि इनके लिए वेट करना बनता है। सो नंबर वन पर है आर्काइव इक्यासी, जो कि आपको देखने को मिलेगा चौदह जनवरी को हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज में। एंड ये एक हॉरिबल शो है, सो इस जॉनरा के फैंस के लिए ये ट्रीट से कम नहीं होगा। बाय the way show के टीजर भी अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में, सो जाकर चेकआउट कर सकते हो। नंबर टू पर है आफ्टर लाइफ का सीजन थ्री, एंड ये शो भी आपको सेम डे यानी कि चौदह जनवरी को ही देखने को मिलेगा। और जहां तक है ये शो आपको हिंदी लैंग्वेज में देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि इसकी ऐसी कोई भी अनाउंसमेंट सुनने में नहीं आई है, और वैसे भी इसके प्रीवियस सीजन इंग्लिश में ही है, तो मे बी ये शो इंग्लिश में ही आएगा। नंबर थ्री पर है Ozark season four part one, जिसके लिए most of the audience wait कर रही है। एंड इस शो में आपको देखने को मिलेंगे कुल सेवन एपिसोड्स और बाकी शो रिलीज होगा इक्कीस जनवरी को। नंबर फोर पर है the woman in the house across the street from the girl in the window, और ये शो आपको देखने को मिलेगा अट्ठाईस जनवरी को। एंड सेम डे आपको एक और शो देखने को मिलने वाला है जिसका नाम है all of us are dead, जो कि एक कोरियन ज़ॉम्बी शो है एंड ये आपको हिंदी लैंग्वेज में भी देखने को मिलेगा। और बाकी कुछ ये शोज भी हैं। सो जनवरी के लिए आप इनमें से किस शो का वेट कर रहे हो तो नीचे उसके नाम के आगे हैशटैग डालकर कमेंट करना मत भूलना। एंड मैं वेट कर रहा हूँ all of us are dead का एंड साथ ही आर्काइव इक्यासी का भी। आप वेल, अगर बात करें Peaky Blinders के बारे में तो क्वेश्चन ये निकल के आता है कि क्या डार्क सीरीज के बाद हमें ये शो हिंदी डब में देखने को मिलेगा या फिर नहीं। सो, मेरा आंसर है मे बी और may not be. May not be इसलिए क्योंकि पार्ट सिक्स जल्द ही आने वाला है एंड वो इस शो का फिनाले है, तो अगर नेटफ्लिक्स को इस शो का हिंदी डब करना होता तो वो कब का कर चुका होता। एंड फिलहाल तो इसके हिंदी डब को लेकर कोई भी ऑफिशियली कंफर्म्ड न्यूज मेरे पास तो नहीं है। एंड वैसे भी इस शो के राइट्स अभी तक बी बी सी के पास ही हैं, वरना अगर ये शो उसकी प्रॉपर्टी होती तो डेफिनेटली अभी तक इस शो का हिंदी डब आ जाता। बट अगर फ्यूचर में नेटफ्लिक्स इस शो की हिंदी डबिंग करवाता है तो ये शो आपको बहुत जल्दी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि पार्ट सिक्स इस शो का फिनाले है, तो ये शो एंड हो चुका होगा। एंड उसके लिए टॉप प्रायोरिटी है अपने अपकमिंग शो को हिंदी डब करना, ना कि जो शो खत्म हो चुके हैं उनकी, लाइक डार्क जो कि आपको बहुत लंबे टाइम के बाद देखने को मिलेगा। सो इसीलिए इस शो का हिंदी डब आएगा या फिर नहीं तो इसके बारे में कंफर्म्ड कुछ भी नहीं कह सकते। बट हाँ, फ्यूचर में इसके बारे में जो भी अपडेट निकल के आएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। वेल, अगर बात करें H B O and H B O Max की तो इनका टोटल सब्सक्राइबर बेस हो चुका है तिहत्तर पॉइंट आठ मिलियन का।
एंड रिसेंटली इस प्लेटफॉर्म के बारे में एक अच्छी अपडेट ये निकल के आ रही है कि H B O Max India के अंदर मार्च या फिर अप्रैल तक लॉन्च हो सकता है एंड इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट मे बी जनवरी के एंड या फिर फरवरी के फर्स्ट वीक तक हो जाएगी। एंड साथ ही ये भी सुनने में आ रहा है कि इस प्लेटफॉर्म का कुछ कंटेंट हमें मल्टीपल लैंग्वेजेस में डब होकर भी देखने को मिलेगा। अब उसमें गेम ऑफ थ्रोन्स होगा या फिर नहीं तो वो अभी कंफर्म नहीं है। और वहीं अगर बात करें वंडर वुमन थ्री मूवी की तो रिसेंटली इस शो की लीड एक्ट्रेस गैल गैडोट ने एक इंटरव्यू में ये कंफर्म कर दिया है कि फिलहाल इस शो की स्क्रिप्टिंग पर वर्क चल रहा है एंड फिर इसकी शूटिंग दो हज़ार तेईस या फिर उसके मिड से ही शुरू हो पाएगी, यानी कि काफी लंबा वेट है। एंड बाकी आप में से कौन कौन वंडर वुमन का फैन है तो नीचे हैशटैग गैल गैडोट कमेंट कर देना। तो बस फिर आज के लिए इतना ही, और अगर गलती से भी वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, जो कि आप में से कुछ लोग तो करते हैं और कुछ नहीं करते। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।